नमस्कार and welcome to Curiously Education. मैं हूं Prashant Mavani. I hope you learning good my dear friends. आज हम बात करने वाले हैं टाइम मैनेजमेंट के बारे में और ये एक नई सीरीज है, right. This is lecture number one. आज मैं टाइम मैनेजमेंट के साथ जुड़ी हुई कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें जो हैं वो आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहले तो ये प्रश्न उठता है कि ये टाइम मैनेजमेंट को लेकर एक सीरीज बनाने की क्या ज़रूरत है। इसका बहुत ही सिंपल आंसर है, ये आपके एम्पावरमेंट के लिए है, राइट। मैं चाहता हूं कि आप समय योगी बने, मैं चाहता हूं कि आप टाइम के अच्छे मैनेजर बने, आपका जो पर्सनल वक्त है उसका आप बेस्ट यूटिलाइजेशन करें, राइट। उसको अपने हित के लिए आ, इसका इस्तेमाल करें, आप लाइफ में सक्सेसफुल बने, आप लाइफ में खुश रहें। और सक्सेस का मतलब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ कोई एक एग्जामिनेशन जो है वो क्रैक कर लें। सक्सेस का मतलब यह है कि एग्जामिनेशन तो क्रैक करनी ही है, एग्जामिनेशन क्रैक करने के बाद जब आप एक सिविल सर्वेंट बन जाएंगे उसके बाद आप देश के हित के लिए, इस दुनिया के हित के लिए जो भी छोटा बड़ा काम आप कर सकते हैं वो करने का प्रयास करें। तो आपका पूरा जीवन जो है वो आप सक्सेसफुल रहें, physically, mentally, personally, professionally, emotionally, right, spiritually. आपका एक होलिस्टिक डेवलपमेंट हो। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए अलग अलग इंपॉर्टेंट विषयों पर मैं कुछ सीरीज जो हैं वो लेकर आ रहा हूं। दोस्तों, टाइम मैनेजमेंट दो शब्द हैं, एक है समय और एक है उसका मैनेजमेंट। तो सिर्फ समय को मैनेज कर लें तो वन हम हो गए टाइम के मैनेजर या फिर टाइम का बेस्ट यूटिलाइजेशन करने वाले व्यक्ति। तो इसमें और ज़्यादा गहराई में जाने की ज़रूरत क्यों है, ये भी एक प्रश्न उठता है। इसका जवाब यह है कि मैं जानता हूं कि YouTube पर आपकी लाइब्रेरीज में बहुत सारी ऐसी हाउ टू वाली किताबें हैं, हाउ टू वाले वीडियोस हैं। एक इंटरेस्टिंग चीज़ है कि एक समय था, ये कल्चर जो है जहां तक मुझे पता है यूएसए में स्टार्ट हुआ। यूएसए में एक हाउ टू वाला कल्चर स्टार्ट हुआ और इस हाउ टू वाले कल्चर में बहुत सारे राइटर्स और बहुत सारे ऑथर्स जो हैं उन्होंने हाउ टू वाली किताबें लिखना स्टार्ट कर दिया। How to live life, how to enjoy your life, how to make friends, how to be a public speaker, how to be best version, how to be a good listener, how to manage your time, etcetera etcetera. क्या इन सारी किताबों में जो बताई गई बातें हैं या फिर टिप्स हैं वो गलत हैं? क्या इसलिए मैं नई सीरीज लेकर आ रहा हूं? The answer is no. बहुत सारी ऐसी किताबें होगी, बहुत सारे ऐसे वीडियोस होंगे जिसमें बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें जो हैं वो या फिर इंटरेस्टिंग टिप्स जो हैं वो टाइम मैनेजमेंट पर आपको बताई बताई गई होगी या फिर आपको पता होगा। अब प्रश्न ये उठता है कि ये सारी टिप्स को जानने के बाद भी हमारे जीवन में वो जो बदलाव हम लेना चाहते हैं वो बदलाव क्यों नहीं आए हैं? उसके पीछे रीज़न ये है कि ऊपर ऊपर से अगर मैं आपको पांच पॉइंट दे दूं कि ये पांच पॉइंट आप याद रख लीजिए या फिर इसकी एक प्रिंट निकालकर आप अपने दीवार पर लगा दीजिए आपके बेडरूम में या फिर आपके स्टडी रूम में, और फिर आप उसको देखते जाएंगे और आपको याद आएगा कि ओके अब मुझे मेरा टाइम जो है वो मैनेज करना है। अगर जीवन ऐसे ही चलता तो फिर ये सारी डिस्कशन की इतनी कोई खास ज़रूरत नहीं होती। मेरा ये मानना है, और सिर्फ मानना नहीं है, मैं ये जानता भी हूं कि एक बार किसी भी विषय को, यहां पर विषय की बात हो रही है टाइम मैनेजमेंट की, तो एक बार आप समय के साथ जुड़ा हुआ जो ज्ञान है, जो विज्ञान है, उसको अच्छी तरीके से समझ लेंगे और फिर कैसे इसको इंप्लीमेंट किया जा सकता है वो समझ लेंगे, और फिर आप उसको थोड़ा-थोड़ा इंप्लीमेंट करना स्टार्ट कर देंगे तो फर्स्ट डे से ही आपको इसके रिजल्ट्स जो हैं वो देखने मिल जाएंगे। और एक बार आपको रिजल्ट का स्वाद मिल गया कि इतने एफर्ट्स डालने से मुझे इतना सारा रिजल्ट मिल रहा है, तो ये जो स्वाद है वो एक फ्यूल के तौर पर काम करेगा और धीरे-धीरे आप अपने समय के अच्छे मैनेजर बन जाएंगे। और समय का मैनेजर, या फिर यहां पर मैं शब्द का जो इस्तेमाल करूंगा वो है समय योगी, right? Time manager is not the right word, समय योगी जो है this is the right word. अब बात निकली है योग की, योगी की, तो किसी भी धर्म के साथ जुड़ी हुई ये बात नहीं है, लेकिन भारत की अगर आप संस्कृति पर नजर डालें, हमारी एंशिएंट इंडियन स्क्रिप्चर्स जो हैं इन पर नजर डालेंगे तो आपको ये देखने को मिलेगा कि एंशिएंट इंडियन स्क्रिप्चर्स जो हैं वो हमेशा से इस बात को हमें बताती रही है, हमेशा इस बात पर जोर दिया है कि we need to control our mind, हमें हमारे दिमाग को कंट्रोल करना चाहिए, राइट? और यहाँ पर कंट्रोल करने का मतलब जो है वो नेगेटिव नहीं है, इसका मतलब यह है कि हमें हमारे दिमाग को समझना चाहिए। फोकस वाली जो सीरीज है उसमें मैंने आपको बताया था और यहाँ पर फोकस की सीरीज़ की बात निकली है तो मैं एक और चीज़ यहाँ पर कहना चाहूँगा कि ये सारी सीरीज़ जो हैं वो इंटर रिलेटेड हैं, राइट। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि फोकस की बात जो है वो अपने आप में अलग है और टाइम मैनेजमेंट की जो बात है वो अपने आप में अलग है। सारी चीज़ों का कनेक्शन अगर आप देखेंगे तो इट्स लाइक ए जो मकड़ी का जाला होता है, राइट, लाइक ए कॉबवेब, हर एक चीज़ें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है। आप किसी एक तार को छुएंगे तो पूरा जाला जो है वो आपको डांस करता हुआ नजर आएगा। तो ये फोकस वाली जो सीरीज़ है उसमें मैंने आपको ह्यूमन ब्रेन के इवोल्यूशन के बारे में बात की थी और उसमें मैंने आपको बताया अभी था कि विचार आना जो है वो कोई गलत चीज़ नहीं है और कंट्रोलिंग द माइंड जो है उसका भी एक बहुत ही डीप लेवल होता है, लेकिन उसकी गहराई में आज हम यहाँ पर नहीं जा रहे हैं। हम बात करें कि एंशिएंट इंडियन स्क्रिप्चर्स में कंट्रोल ऑफ द माइंड को काफ़ी ज़्यादा जोर दिया गया है और हम सब इस बात को जानते हैं, इस बात को मानते हैं कि एक बार हम हमारे इंटरनल नेचर को जान ले, एक बार हम इंटरनली चीज़ों को सॉर्ट आउट कर दे तो एक्सटर्नल चीज़ें जो हैं वो काफ़ी अच्छी तरीके से सॉर्ट आउट हो जाती है। तो अगर हम हमारे पीक तक पहुंचना चाहते हैं, परफॉर्मेंस को बढ़ाना चाहते हैं या फिर जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो ये एक ही रास्ता है इसका, और वो ये है कि हम हमारा जो भी टैलेंट है इस टैलेंट का प्रॉपर चैनलाइजेशन करें। ये सूरज की किरणों की तरह है कि हमारी जो सूरज है उसकी जो रेज होती हैं उसके अंदर बहुत ताकत होती है, लेकिन अगर ऐसे ही सूरज की किरणें जो हैं वो बिखरी हुई हैं तो इसकी कोई ताकत नहीं है। आप इसके आगे एक मैग्नीफाइंग ग्लास लगा दीजिए और फिर यहाँ से जब सूरज की किरण पास होगी और फिर जो एक पॉइंट पर एक कॉन्सेंट्रेटेड सूरज की किरण जो है वो आग लगा सकती है। Same thing happens with us as well. हमारे पास टैलेंट है और इसका प्रॉपर चैनलाइजेशन नहीं है तो वो टैलेंट किसी काम का नहीं रहेगा। लेकिन अगर हम हमारे टैलेंट का प्रॉपर चैनलाइजेशन करें तो हम जीवन से क्या कुछ हासिल नहीं कर सकते। और प्रॉपर चैनलाइजेशन ऑफ टैलेंट जो है वो तभी हो सकता है जब हमारे पास जो समय है उस समय का हम जुडिशियस यानी कि सदुपयोग करें। एक बार हमारा जो दिमाग है, यहां पर मैं ब्रेन की बात नहीं कर रहा हूं, ब्रेन एक ह्यूमन ऑर्गन है, ब्रेन से पैदा होने वाली चीजें हैं, दैट इज कॉल्ड माइंड. हमारा जो माइंड है, हमारा जो चंचल दिमाग है, उसको थोड़ा हम स्थिर कर दें तो फिर हम हमारी किस्मत बदल सकते हैं, हम हमारी किस्मत लिख सकते हैं। ये बात शायद आपको थोड़ी इलॉजिकल लग रही हो, शायद लग रही हो, I am not saying कि सभी को यह लगेगा, कुछ लोगों को ऐसा लग भी सकता है, लेकिन stay with me. Time management का विज्ञान जब आप जान लेंगे और जब इसको इंप्लीमेंट करने, करना स्टार्ट कर देंगे तब आप जेन्युइनली पाएंगे कि नहीं, सच में बहुत सारे लोगों ने कहा है ना कि हम हमारी तकदीर जो है वो खुद लिख सकते हैं, वो तब लिख सकते हैं जब हम हम हमारे दिमाग को, या फिर आप कह सकते हैं कि जब हम समय योगी बन जाए, तब हम डेफिनेटली हमारे भाग्य को भी बदल सकते हैं। समय के बारे में बहुत सारे लोगों का कहना यह होता है कि time is money. I am not happy with this comparison. पता है क्यों? टाइम जो है वो पैसा नहीं है, लेकिन टाइम जो है वो एक करेंसी जरूर है। जब आप मार्केट में जाते हैं, किसी भी मार्केट में जाते हैं, तो मार्केट में पैसा बोलता है। आप पैसा कह लीजिए, डॉलर कह लीजिए, पाउंड्स कह लीजिए, जो भी अलग अलग करेंसीज हैं बेसिकली चलती हैं। ये मार्केट की बात है। तो जितने पैसे लेकर आप जाएंगे उतना सामान या फिर सेवाएं आप खरीद लेंगे। तो आप समझ लीजिए कि मार्केट में पैसा जो है वो आपकी करेंसी है, जो हकीकत है। लेकिन जीवन की जब बात करें तो जीवन में या फिर कुदरत ने, आप इसको भगवान कह सकते हैं, अल्लाह कह सकते हैं, गॉड कह सकते हैं, देवी शक्ति कह सकते हैं, कुदरत कह सकते हैं, जो भी आप नाम देना चाहे, I will leave it on you. अगर फिलोसॉफिकली भी अगर आप सोचें, स्पिरिचुअली भी अगर आप सोचें, तो कुदरत ने हमें एक करेंसी दी है, एंड that is time. और ये करेंसी जो है ये अनलिमिटेड करेंसी नहीं है। इस जीवन की भी एक लिमिटेड करेंसी हमें दी है, और ये करेंसी है समय, मोमेंट्स, सेकंड्स, राइट। आज मैं आपके साथ बात कर रहा हूं, ये पूरी पॉसिबिलिटी है, पूरी पॉसिबिलिटी है कि ये लेक्चर खत्म होने से पहले मैं इस दुनिया में ना रहूं। आप प्रैक्टिकली सोचिए, कभी किसी को क्या पता चलता है कि उसका अंत हो जाएगा? मैं बात कर रहा हूं एक हेल्थी व्यक्ति की, एक ऐसे व्यक्ति की जो ठीक ठाक चल रहा है। अब कोई व्यक्ति जो है वो बीमार है तो शायद उसको पता चल जाए, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। लेकिन नॉर्मल जो हमारा डे होता है उसमें कई लोग लोगों की मृत्यु हो जाती है। In fact every single day, every single day लाखों ऐसे लोग होते हैं इस पृथ्वी पर जो रात को जब सोने के लिए जाते हैं, जब अपने बिस्तर में जाते हैं, तब उनको पता नहीं होता है, वो अलार्म क्लॉक भी सेट करते हैं लेकिन उनको पता नहीं होता है कि ये लास्ट टाइम उन्होंने जीवन में अलार्म क्लॉक का जो बटन है उसको प्रेस किया। कल सुबह जो है वो उनके लिए कभी सुबह ही नहीं होगी, वो स्टेटिस्टिक्स का पार्ट बन जाते हैं। तो समय जो है वो एक ऐसी लिमिटेड करेंसी है हमारे पास, सिर्फ यही ऐसी चीज है जो हम खर्च कर सकते हैं। अब सोचिएगा इसके बारे में, लेकिन अगर इसका सही इस्तेमाल किया जाए तो ये ही समय जो है, ये लिमिटेड समय जो है, वो हमें लिबरेट कर सकता है, हमें आज़ाद कर सकता है। यही समय जो है वो हमें एलिविएट कर सकता है, हमें हमारा जो स्थान है, हमारा जो लेवल है, उस लेवल को कई गुना ज़्यादा इंक्रीज कर सकता है। और यही समय का सदुपयोग करने से जो हम कहते हैं हमारे जीवन में मैजिक होने लगते हैं, जादू होने लगता है। जो चीज़ें हमने सोची नहीं है वो चीज़ें जो है वो हमारे साथ, अच्छी चीज़ें जो हैं वो हमारे साथ होने लगती है। लोगों को लगता है कि ये कैसे जादू हो गया, कैसे इस व्यक्ति की तकदीर जो है वो पूरी बदल गई। लेकिन आप देखेंगे कि लोगों ने अपने समय को संभाल लिया और बाकी की सारी चीज़ें जो हैं वो ऑटोमेटिकली संभल गई। तो इस सीरीज़ में हम practical, in depth practical knowledge के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पर कुछ टेक्निक्स जो हैं टाइम मैनेजमेंट को लेकर उसको समझेंगे, उस पर विचार विमर्श करेंगे, डिस्कशंस होंगी, राइट। और ये सारी चीज़ें जो हैं अगर आप अपने जीवन में इम्प्लीमेंट करने के लिए तैयार हैं तो मैं आप सबको ये ऑफर देता हूं कि ये चैलेंज उठाइए और समय योगी बनिए। यहां पर समय योगी का मतलब सिंपल लैंग्वेज में यही है कि आप अपने टाइम का अच्छी तरीके से मैनेजमेंट कीजिए। दोस्तों, इस सीरीज को लेकर अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन, क्वेरीज, डाउट्स है तो आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। हमारी बातचीत जो है वो यहां पर खत्म नहीं होती है। टाइम मैनेजमेंट के लिए या फिर समय योगी बनने के लिए सबसे पहली रिक्वायरमेंट जो है, सबसे पहली basic, yes basic yet I would say basic yet सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई रिक्वायरमेंट है तो that is you have to wake up early in the morning. आपको सुबह जल्दी उठना है और मेरे लिए जल्दी उठने का मतलब है प्रिसाइसली 5 AM। 5 बजे से पहले अगर आप उठते हैं, 4 बजे, सवा चार बजे, साढ़े चार बजे, पौने पाँच बजे, पाँच बजे, लेकिन 5 बजे से पहले, it should be not late than 5:00 AM। 5:01 AM भी नहीं, 5:00 इसके बाद नहीं, इससे लेट नहीं, इन द सेंस नॉट इसके बाद नहीं, इससे लेट नहीं। अब पहली बात ही, पहली टिप ही मैंने आपको दे दी। पहला जो पत्थर हैं, जो सी, जो पहला जो हम कहते हैं ना कि नींव का पत्थर, या फिर जो यहाँ से ही उद्घाटन हम कर रहे हैं इस बात की, टाइम मैनेजमेंट की। और मैं सबसे पहले ही सबसे बेसिक येट सबसे इम्पोर्टेंट बात बता रहा हूँ कि अगर आपको समय योगी बनना है तो इसका एक ही रास्ता है, और वो रास्ता जो है वो स्टार्ट होता है पाँच बजे से। सुबह पाँच बजे आपको उठना है। This is requirement number one. मैं जानता हूं जितने लोग इसको सुन रहे हैं उसमें से बहुत सारे लोग जो हैं वो इस बात को रेजिस्ट करेंगे, कहेंगे कि मैं तो एक लेट नाइट काम करने वाला व्यक्ति हूं। ए आर रहमान साहब जो हैं, ए आर रहमान वो रात को ही काम करते हैं, लेट नाइट को काम करते हैं, तो मैं भी लेट नाइट को ही काम करूंगा। अगर आप इस प्रकार के ख्याली पुलाव पका रहे हैं तो मैं आपसे कहूंगा कि रहमान साहब अपनी जगह पर हैं, हम कहां पर हैं उसकी शुरुआत उसको उसको देखना जो है वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी। हम किसी की लाइफस्टाइल को कॉपी नहीं कर सकते। अगर आपने सौ दिनों के लिए, हंड्रेड डेज के लिए पांच बजे उठकर काम करने की कोशिश की, हंड्रेड डेज आपने सुबह पांच बजे उठकर पढ़ाई करने की कोशिश की और फिर आपको पता चला कि नहीं, ये हंड्रेड डेज के बाद का अनुभव आपका यह कहता है कि you are not an early morning person, तो आप अपनी जगह पर सही हैं। लेकिन आपने एक दो बार ही सुबह पाँच बजे उठे हैं और फिर आपको लगता है कि नहीं नहीं ये मेरे लिए नहीं है, तो आपने कभी इसको ट्राई नहीं किया। तो जब तक आपने इसको ट्राई नहीं किया तब तक आप इसको रिजेक्ट भी नहीं कर सकते। ठीक है, तो this is condition number one, you have to wake up early in the morning. और जो लोग एक्सक्यूजेस देंगे उनके लिए मैं बताना चाहूंगा, सत्य नाडेला माइक्रोसॉफ्ट के जो हेड हैं, एपीजे कलाम साहब वो भी जल्दी सुबह उठ जाते थे, छः बजे से पहले तो वो उठ ही जाते थे। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब, हमारे जो करंट प्राइम मिनिस्टर है, वो सुबह जल्दी उठते हैं। अक्षय कुमार वो भी काफ़ी जल्दी उठ जाते हैं। जॉन एब्राहम वो भी काफ़ी जल्दी उठ जाते हैं। यहाँ पर मैंने सिर्फ पुरुषों के ही एग्जाम्पल दिए हैं, तो ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ यहाँ पर पुरुषों की ही बात कर रहा हूँ। बहुत सारी ऐसी फीमेल एक्टर्स हैं, बहुत सारे ऐसे, फॉर एग्जांपल इंदिरा गांधी जी जो हैं वो भी जल्दी सुबह उठ जाती थी। तो ऐसे बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स हैं, बहुत सारे ऐसे एथलीट्स हैं जो सुबह जल्दी उठकर अपना अपना काम जो है वो करते हैं। तो बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं। यू विल फाइंड के जितने भी दुनिया के या फिर मैक्सिमम जो सक्सेसफुल लोग हैं उनकी एक कॉमन हैबिट रही है कि they wake up very early. और ये जल्दी उठने पर मैं इतना जोर इसलिए दे रहा हूं क्योंकि ये एक की स्टोन हैबिट है। की स्टोन हैबिट का मतलब ये होता है कि ये एक ऐसी आदत है, ये आदत जो है वो दूसरी सारी अच्छी आदतों की माँ है, mother of all other good habits, that is waking up early in the morning. एक वक्त था, आपने ये लाइन जरूर पढ़ी होगी, वीर भोग्य वसुंधरा। मतलब यह है कि जो वीर होते हैं, जो शूरवीर होते हैं, जिनके अंदर हिम्मत और साहस होती है, वही इस पृथ्वी पर यही वही लोग जो हैं वो अपना जीवन हकीकत में जी पाते हैं। बाकी सारे लोग जो हैं वो बस जीने के खातर जीते हैं, लेकिन रियल लाइफ जो है वो सिर्फ साहसी लोग ही जी पाते हैं। एक वक्त था जब लड़ाई करने जाना, युद्ध करने जाना जो है वो जो स्किल थी उसकी काफ़ी हाई डिमांड थी। जब दुनिया भर में युद्ध चल रहे थे तो सबसे इंपॉर्टेंट या फिर सबसे स्किल्ड, हाईली स्किल्ड व्यक्ति जो है वो वो था जो, जिसके अंदर युद्ध की क्षमता हो, क्योंकि उस टाइम पर सबसे ज़्यादा डिमांड जो है वो वॉरियर्स की थी। आज युद्ध नहीं हो रहे हैं, लेकिन आज की सबसे इंपॉर्टेंट स्किल, आज की करेज और इंटीग्रिटी की बात करें तो वो यही है कि कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो अपने जीवन को अच्छा बनाने के लिए छोटे बड़े साहस करने के लिए तैयार हैं। और मैं आपको बता दूं, खास करके विंटर के टाइम पर सुबह अपने बिस्तर से बाहर निकलना जो है वो भी एक बहुत बड़ी करेज की बात है। तो ये टाइम मैनेजमेंट या फिर समय योगी बनना जो है वो वीक हार्टेड लोगों के लिए नहीं है। समय योगी बनने के लिए भी आपके अंदर वो साहस चाहिए। आपको बहुत सारी ऐसे सेक्रीफाइसेस करने पड़ेंगे कि आपको अभी यूट्यूब में शॉर्ट्स या फिर कोई फिल्म या फिर नेटफ्लिक्स प्राइम पर कोई वीडियो देखने का मन कर रहा होगा और उस समय पर आप अपने मन पर काबू पाकर आप पढ़ाई करते हैं जो आपको शायद उस वक्त करने का मन ना हो। आपको सुबह उठकर ऐसा फिर से मन होता होगा कि थोड़ा और सो जाऊं, लेकिन आप उस वक्त बेड के बाहर निकलते हैं और फिर एक्सरसाइज करने के लिए जब आपका मूड नहीं है, राइट, आपका बिल्कुल मूड नहीं है, तब जब आप साहस दिखाकर एक्सरसाइज करते हैं, तो आज के ज़माने में ये लोग जो हैं इनकी रिक्वायरमेंट है, ये लोग के अंदर ब्रेवरी है, ये लोग जो हैं वो साहसवीर हैं। क्योंकि जो चीज़ मुझे पसंद है वो तो मैं दिन में कभी भी करूँगा, लेकिन जो चीज़ मुझे पसंद नहीं है, जो मेरे लिए अच्छी है लेकिन मुझे पसंद नहीं है, अगर वो चीज़ भी मैं करता हूँ तो उसका मतलब ये है कि मैंने अपने एक दिन के अंदर, मेरे दिन की शुरुआत जो है वो सुबह जल्दी उठने से की। This is my first victory, ये मेरी पहली जीत रही। सुबह उठते ही मैंने विजेता का स्वाद चखा, मैंने विक्ट्री का स्वाद चखा। नंबर टू, मैंने मूड नहीं था तब भी मैंने एक्सरसाइज की, मेरा मूड नहीं था तब भी मैंने पढ़ाई की। तो आपने अपने आप पर छोटी छोटी विजय जो है वो प्राप्त करना स्टार्ट कर दिया। आपके दिन की शुरुआत ही विक्ट्री से होती है।
इसी बात पर एक इंटरेस्टिंग कोट आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। एक कोट है, the bad news is time flies, the good news is you are the pilot. खराब खबर यह है कि समय जो है वो उड़ता है, और अच्छी बात यह है कि आप पायलट हैं, आप पायलट बन सकते हैं। आप जहां पर ले जाना चाहें वहां पर आपका समय जो है वो ले जा सकते हैं। क्रिकेट से हम क्या सीखने को मिलता है? क्रिकेट से हमें यही सीखने को मिलता है कि अच्छा बैट्समैन वो नहीं है कि जब राइट बॉल आएगा तब सिक्स लगाएगा या फिर फोर लगाएगा। अच्छा बैट्समैन वो है कि जब खराब गेंदें आती हैं तब वो एक एक रन लेना नहीं भूलता है। वो छोटे छोटे स्टेप्स उठाकर, राइट, छोटे एक रन कहीं पर मिल गया, दो रन मिल गए, ऐसे ऐसे करके वो सेंचुरी तक पहुंच जाता है। तो दिन में आप कितने भी बिजी क्यों ना हो, बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैं जॉब कर रहा हूँ, मेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, मेरी मेरे मैरिज हो चुके हैं एक्सेट्रा, तो मेरे पास वो वक्त नहीं है। वक्त तो दोस्तों किसी के पास भी नहीं होता है। आपको अपने ही दिन से ऐसे सिंगल सिंगल रन जो हैं वो लेने की कोशिश करनी है। ऐसे अगर दस सिंगल रन भी आपने निकाल लिए, आप अगर वेट करेंगे कि आप एक छक्का और चौका लगाएंगे जो शायद आपको कभी दिन में मौका ना मिले, लेकिन आपने एक एक करके ऐसे दस सिंगल रन ले लिया तो टोटल जो है वो दस का ही हुआ। यू सी, तो ये माइंडसेट जो है ये हमें डेवलप करना है। इस दिशा में हमें दोस्तों आगे बढ़ना है, right. So that's basically everything in today's discussion. ये पहला लेक्चर था, थोड़ा इंट्रोडक्शन भी हो गया, किस दिशा में किस गहराई में ये सीरीज जाने वाली है उसका एक छोटा सा हिंट भी आपको इसमें से मिल गया होगा। And I will see you soon with lecture number two of time management. आज की ये बातचीत जो है वो आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर कोई डाउट्स हैं, कोई क्वेश्चंस हैं, कोई क्वेरीज हैं तो आप मुझे इस ईमेल एड्रेस पर जो curiously education at Gmail dot com है, ये रहा वो ईमेल एड्रेस, यहाँ पर आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। Thank you very much, God bless you all, जय हिंद।